नमस्ते, मैं चंद्रशेखर आप सभी को मैं अपने चैनल diligent academy में स्वागत करता हूं। हम लोग UP Police Constable के लिए एक सीरीज स्टार्ट किए थे जिसमें हम लोग प्रत्येक दिन मैथ का पंद्रह क्वेश्चन करते हैं। वो हमारा क्वेश्चन या तो प्रीवियस ईयर रहता है या प्रीवियस ईयर के ऊपर आधारित क्वेश्चन रहता है। चलिए आज हम लोग उस सीरीज में आगे की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आपको सबसे पहले लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। हमारा क्वेश्चन दिया हुआ है, एक कंपनी में अधिकारियों की संख्या 160 है। यदि वहां अधिकारियों की संख्या कुल कामगारों की संख्या का मात्र चार प्रतिशत है तो कंपनी में कुल कामगारों की संख्या क्या है। हमें क्या निकालना है, कुल कामगारों की संख्या निकालना है। और हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि अधिकारियों की जो संख्या है वो कुल कामगारों की संख्या का चार प्रतिशत है। यानी हमें चार प्रतिशत कितना दिया हुआ है, एक सौ साठ दिया हुआ है। तो हम यहाँ से कुल कामगारों की संख्या यानी कुल कामगारों की संख्या अपने आप में क्या होगा, हंड्रेड परसेंट हम यहाँ से निकाल सकते हैं। यानी हमें चार परसेंट दिया हुआ है, चार परसेंट किसके बराबर दिया हुआ है, एक सौ साठ के बराबर। तो यहाँ से हमारा एक परसेंट किसके बराबर निकल के आ जाएगा, चालीस के बराबर। यानी हम इसे चार से काटेंगे चालीस बार में जाएगा। यानी हम यहाँ से हंड्रेड परसेंट निकाल सकते हैं। यानी हंड्रेड परसेंट किसके बराबर हो जाएगा, चार हज़ार के बराबर। यानी कंपनी में कुल कामगारों की संख्या हमारा क्या निकल के आ गया, चार हज़ार। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। हमारा क्वेश्चन दिया हुआ है, एक बेईमान दुकानदार अपना माल बिना लाभ या हानि के बेचने का दावा करता है और बीस प्रतिशत सामान कम तौलता है, उसका वास्तविक लाभ प्रतिशत क्या है। हमें क्या निकालना है, उसका वास्तविक लाभ प्रतिशत निकालना है। देखिए हमने मान लिया कि कोई वस्तु है जिसका वजन जो है सौ ग्राम है। हमने मान लिया कोई वस्तु है जिसका वजन सौ ग्राम है और उसका जो सीपी है उसका सीपी क्या है, सौ रुपया है। उसका सीपी सौ रुपया है। कोई वस्तु है जिसका वजन सौ ग्राम है और उसका सीपी क्या है, सौ रुपया है। तो देखिए दुकानदार जो है सौ ग्राम की वस्तु को सौ रुपये में बेचने का दावा करता है, यानी बिना लाभ और बिना हानि के सौ रुपये में बेचने का दावा करता है, लेकिन वजन में बीस प्रतिशत का कमी कर देता है। वजन में बीस प्रतिशत का कमी कर देता है। यानी सौ ग्राम का बीस प्रतिशत अगर हम निकालेंगे तो कितना निकल के आएगा, बीस ग्राम। यानी सौ ग्राम के जगह ग्राहक को अस्सी ग्राम दे रहे हैं। सौ ग्राम के जगह ग्राहक को अस्सी ग्राम दे रहा है। अब देखिए सौ ग्राम वस्तु का सीपी जो है सौ रुपया है, तो अस्सी ग्राम के वस्तु का सीपी क्या हो जाएगा, अस्सी रुपया हो जाएगा, अस्सी रुपया हो जाएगा। यानी दुकानदार को कितना का प्रॉफिट हुआ, दुकानदार को जो है बीस रुपया का प्रॉफिट हो गया। दुकानदार को बीस रुपये का प्रॉफिट हो गया किस पे, अस्सी रुपया पे। दुकानदार को बीस रुपये का प्रॉफिट हुआ किस पे, अस्सी रुपया पे। इंटू हंड्रेड करेंगे, यहां से हमारा प्रॉफिट परसेंट निकल के आ जाएगा। हम इसे काटेंगे बीस से चार बार में जाएगा, चार से काटेंगे ये पच्चीस बार में जाएगा, यानी हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, पच्चीस परसेंट निकल के आ गया। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, पच्चीस परसेंट निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया है चौबीस सौ रुपये की एक धनराशि एट पॉइंट फाइव परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज की दर से कितने वर्षों में तैंतीस सौ अठारह रुपया हो जाएगी। हमें क्या निकालना है, हमें समय निकालना है। देखिए हमें क्या दिया हुआ है, हमें यहाँ प्रिंसिपल दिया हुआ है, प्रिंसिपल कितना दिया हुआ है चौबीस सौ रुपया, हमें प्रिंसिपल दिया हुआ है चौबीस सौ रुपया, हमें अमाउंट दिया हुआ है, हमें अमाउंट कितना दिया हुआ है तैंतीस सौ अठारह रुपया। तो देखिए हम अमाउंट में से प्रिंसिपल माइनस कर देंगे तो हमारा एसआई निकल के आ जाएगा, यानी अगर हम माइनस करेंगे तो हमारा कितना हो जाएगा, चौबीस सौ माइनस करेंगे अगर तैंतीस सौ अठारह में से तो हमारा कितना हो जाएगा तैंतीस, यानी चौबीस सौ, छः सौ, तीन हज़ार और तीन सौ अट्ठारह, यानी कितना हो जाएगा नौ सौ अट्ठारह हो जाएगा। नौ सौ अट्ठारह रुपये हमारा एसआई निकल के आ गया। हमें जो रेट दिया हुआ है, रेट कितना दिया हुआ है एट पॉइंट फाइव परसेंट दिया हुआ है। हमें समय निकालना है, हमें समय निकालना है। तो देखिए हम यहाँ से समय निकाल सकते हैं नॉर्मल फार्मूला लगा के भी। साधारण ब्याज का फार्मूला क्या होता है, S I equal to P R T upon hundred. अब देखिए एस आई हमारा कितना है, नौ सौ अठारह रुपया है, प्रिंसिपल कितना है चौबीस सौ रुपया है, आर कितना दिया हुआ है एट पॉइंट फाइव परसेंट दिया हुआ है। हमें जो है समय निकालना है, बटा क्या हो जाएगा हंड्रेड हो जाएगा। अब देखिए हम यहाँ से इस दो जीरो से दो जीरो को काट सकते हैं, दो जीरो से दो जीरो काट सकते हैं। अब देखिए यहाँ से हमारा टी क्या निकल के आ जाएगा, टी निकल के आ जाएगा। हम यहाँ से टी निकालेंगे तो हमारा टी हो जाएगा नौ सौ अठारह बटा चौबीस गुने एट पॉइंट फाइव। अब देखिए हम इसे क्या चीज़ से काट सकते हैं, अगर हम इसे सत्रह से काटेंगे, ये हमारा नौ सौ अठारह सत्रह से कट सकता है, सत्रह पचे पचासी, हाथ में कितना बच जाएगा छः, यानी अड़सठ, सत्रह चौका अड़सठ, यानी ये हमारा सत्रह से कट सकता है। यानी हम यहाँ से पॉइंट हटा लेते हैं, पॉइंट हटाएंगे तो एक ऊपर हमारा दस जाएगा। अब देखिए हम इसे सत्रह से काटेंगे तो ये हमारा सत्रह से जाएगा, सत्रह पचे पचासी, सत्रह पचे पचासी, हाथ में छः, अड़सठ, सत्रह चौका अड़सठ, यानी चौवन बार में गया। ये सत्रह से कितने बार में जाएगा, पाँच बार में। ये सत्रह से कितने बार में जाएगा, पाँच बार में। अब देखिए हमारा क्या निकल के आ गया, हमारा निकल के आ गया चौवन गुने दस बटा चौबीस गुने पाँच। अब देखिए हम इसे छः से काट सकते हैं, ये छः से नौ बार में जाएगा, ये छः से कितने बार में जाएगा, चार बार में।
अब देखिए यहाँ से हमारा क्या निकल के आ गया, हम इसे पाँच से काट लेते हैं, पाँच से ये दो बार में जाएगा, ये हमारा दो से दो बार में जाएगा, यानी यहाँ से हमारा निकल के आ गया नौ बटा दो। नौ बटा दो को हम क्या लिख सकते हैं, फोर पॉइंट फाइव वर्ष। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, फोर पॉइंट फाइव वर्ष। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया पाँच प्रतिशत के वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज पर दो वर्षों के लिए तीन सौ रुपए के निवेश पर प्राप्त की जाने वाली ब्याज की राशि की मात्रा क्या होगी। हमें क्या निकालना है, दो वर्ष में पाँच प्रतिशत के दर से तीन सौ रुपया पे सीआई निकालना है। देखिए हमें यहाँ प्रिंसिपल कितना दिया हुआ है, हमें यहाँ प्रिंसिपल दिया हुआ है तीन सौ रुपया, प्रिंसिपल कितना दिया हुआ है तीन सौ रुपया। हमें रेट क्या दिया हुआ है पाँच परसेंट, रेट हमें क्या दिया हुआ है पाँच परसेंट। हमें टाइम क्या दिया हुआ है दो वर्ष, टाइम क्या दिया हुआ है दो वर्ष। हमें क्या निकालना है, सीआई निकालना है, हमें सीआई निकालना है। देखिए हमें टाइम कितना दिया है, दो वर्ष का टाइम दिया हुआ है, हमें टाइम जो दिया हुआ है दो वर्ष का दिया हुआ है। अब देखिए तीन सौ रुपये पे पाँच परसेंट के दर से अगर हम ब्याज काउंट करेंगे तो कितना मिल जाएगा पहले साल, पहले साल तीन सौ का पाँच परसेंट हमारा क्या निकल के आ जाएगा पंद्रह रुपया। देखिए पहले साल हमें प्रिंसिपल के ऊपर पंद्रह सौ रुपया पंद्रह रुपया ब्याज मिल जाएगा। दूसरे साल भी हमें प्रिंसिपल के ऊपर पंद्रह रुपये का ब्याज मिल जाएगा। अब देखिए यहाँ सीआई काउंट हो रहा है यानी चक्रवृद्धि ब्याज काउंट हो रहा है, तो देखिए दूसरे साल हमें प्रिंसिपल के ऊपर तो ब्याज मिलेगा ही, प्लस का हमें क्या मिलेगा, जो पहले साल ब्याज मिल चुका है उस ब्याज के ऊपर भी ब्याज मिलेगा। यानी इस पंद्रह का हम पाँच परसेंट निकालेंगे, पंद्रह के पाँच परसेंट कितना हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा जीरो पॉइंट सेवन फाइव रुपया। अब देखिए हम इसे ऐड कर लेंगे, यहाँ से हमारा क्या निकल के आ जाएगा, सी आई निकल के आ जाएगा। हम यहाँ ऐड कर लेंगे तीनों को, ये हमारा कितना हो जाएगा पंद्रह पंद्रह तीस हो जाएगा, यानी यहाँ से हमारा हो जाएगा तीस पॉइंट सेवन फाइव। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया तीस पॉइंट सेवन फाइव। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया दस आदमी किसी कार्य को दस दिनों में कर सकते हैं, बारह महिलाएं कार्य को पंद्रह दिनों में, जबकि बीस बच्चे चौबीस दिनों में कर सकते हैं। तो एक आदमी, दो महिलाएं तथा तीन बच्चे एक साथ मिलकर कार्य को कितने दिनों में समाप्त करेंगे। देखिए हम यहाँ एम डी एच फार्मूला का यूज करेंगे। हमें दिया हुआ है, हमें क्या दिया हुआ है दस आदमी, हमें दिया हुआ है दस आदमी किसी काम को दस दिनों में कर रहे हैं, इसी काम को, इसी काम को बारह महिलाएं, इसी काम को बारह महिलाएं कितने दिन में कर रही है, पंद्रह दिन में कर रही है। और इसी काम को बीस बच्चे, इसी काम को बीस बच्चे कितने दिन में कर रहे हैं, चौबीस दिन में कर रहे हैं। हमें जो है इसी काम को करवाना है, इसी काम को करवाना है एक आदमी, हमें इसी काम को करवाना है एक आदमी प्लस दो महिलाएं, दो महिलाएं प्लस का तीन बच्चे।
इन लोगों से मिलके हमें करवाना है इसी काम को। तो ये लोग कितने दिन में करेंगे, हमने मान लिया एक्स दिन में करेंगे, तो हमें यहाँ से एक्स का वैल्यू निकालना है। तो देखिए हम सबसे पहले क्या करते हैं, आदमी, महिलाएं और बच्चे के इफिशियंसी का रेशियो निकाल लेते हैं। देखिए हम इफिशियंसी का रेशियो यहाँ से निकाल सकते हैं। हम इसे क्या करते हैं, पाँच से काट लेते हैं। ये हमारा पाँच से दो बार में जाएगा, ये हमारा पाँच से तीन बार में जाएगा, ये हमारा पाँच से चार बार में चला जाएगा। अब देखिए हम यहाँ से चार से काट लेते हैं, ये हमारा चार से कट जाएगा, ये हमारा चार से तीन बार में जाएगा, चार से यहाँ ये दो बार दो चला जाएगा और ये दो से हमारा पाँच चला जाएगा। यानी यहाँ से हमारा बच क्या गया, यहाँ से हमारा बच गया फाइव एम इक्वल टू ये हमारा क्या हो गया नाइन डब्ल्यू इक्वल टू ये हमारा कितना हो गया ट्वेंटी फोर सी। अब देखिए हमें एफिशिएंसी का रेशियो चाहिए तो हम यहाँ से एफिशिएंसी का रेशियो निकाल सकते हैं। यहाँ से M is to W is to C हम निकाल सकते हैं। देखिए हमें एम चाहिए तो हम एम को ढक लेंगे और इन दोनों को गुना करेंगे, यानी हमारा हो जाएगा नाइन इंटू ट्वेंटी फोर। अब देखिए हमें डब्ल्यू चाहिए तो हम डब्ल्यू को ढक लेंगे और इन दोनों को गुना करेंगे, यानी ये हमारा हो जाएगा चौबीस गुने पाँच। अब देखिए हमें सी चाहिए तो हम सी को ढक लेंगे और इन दोनों को गुना करेंगे, यानी ये हमारा हो जाएगा फाइव इंटू नाइन। अब देखिए हम यहाँ काट सकते हैं, हम यहाँ काट सकते हैं, हम तीन से काट सकते हैं, ये हमारा तीन से तीन बार में जाएगा, ये हमारा तीन से आठ बार में जाएगा, ये हमारा तीन से तीन बार में चला जाएगा। यानी यहाँ से हमारा एफिशिएंसी का जो रेशियो है वो क्या निकल के आ जाएगा, बहत्तर इस टू चालीस इस टू ये हमारा कितना हो जाएगा पंद्रह। यानी अगर आदमी का एफिशिएंसी अगर बहत्तर यूनिट है तो महिला का कितना है, महिला का जो है चालीस यूनिट है और बच्चे का कितना है पंद्रह यूनिट है। अब देखिए हम किसी एक में किसी एक में अगर हम यहाँ मैन का एफिशिएंसी पुट कर दे तो हमारा टोटल वर्क निकल के आ जाएगा, या हम यहाँ वोमेन का यानी महिलाएं का अगर हम एफिशिएंसी पुट कर दे तो हमारा यहाँ से टोटल वर्क निकल के आ जाएगा, या हम यहाँ बच्चा का एफिशिएंसी पुट कर दें तो हमारा टोटल वर्क निकल के आ जाएगा। यही वर्क हमें किससे कराना है, एक आदमी, दो महिलाएं और तीन बच्चे से मिलके कराना है। अब देखिए यहाँ से हमारा हो जाएगा, हम यहाँ पुट कर लेते हैं एम का वैल्यू, यानी हमारा हो जाएगा टेन गुने एम कितना है बहत्तर यूनिट, बहत्तर गुने कितना है दस इक्वल टू हमें कराना है एक आदमी, यानी एक आदमी का एफिशिएंसी कितना है बहत्तर है, एक आदमी का एफिशिएंसी कितना है बहत्तर यूनिट है, प्लस का दो महिला यानी एक महिला का एफिशिएंसी चालीस यूनिट है तो दो महिला का एफिशिएंसी कितना हो जाएगा अस्सी यूनिट, प्लस का तीन बच्चे, एक बच्चा का एफिशिएंसी पंद्रह यूनिट है तो तीन बच्चे का एफिशिएंसी कितना हो जाएगा पैंतालीस यूनिट। हमें इन लोग से मिलके कराना है, ये लोग एक्स दिन में करेंगे। अब देखिए हम यहाँ से एक्स का वैल्यू निकाल सकते हैं, ये हमारा हो जाएगा, हम इसमें गुना कर लेंगे, ये हमारा हो जाएगा बहत्तर सौ इक्वल टू, हम इसे ऐड करेंगे, ये हमारा कितना हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा पाँच दो सात और इसे ऐड करेंगे कितना हो जाएगा आठ सात पंद्रह चार उन्नीस।
गुने एक्स, यानी यहाँ से हमारा एक्स निकल के आ जाएगा, एक्स इक्वल टू हो जाएगा बहत्तर सौ बटा एक सौ संतानवे दिन। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया? हमारा आंसर निकल के आ गया कि एक महिला, एक आदमी, दो महिलाएं और तीन बच्चे मिलके उसी काम को कितना दिन में कर लेंगे? बहत्तर सौ बटा एक सौ संतानवे दिन में। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया तीन नल को एक टंकी से जोड़ा गया है, नल की क्षमता अपनी त्रिज्या के वर्ग के समानुपाती है। यदि नल की त्रिज्या क्रमशः दो सेंटीमीटर, तीन सेंटीमीटर और पाँच सेंटीमीटर है, सबसे अधिक क्षमता वाला नल टंकी को पचास मिनट में भर सकता है, तो सभी नल एक साथ कितने समय में भरेंगे? हमें क्या निकालना है कि अगर तीनों नल को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी कितना समय में भरेगी, हमें उस समय को निकालना है। देखिए हमें क्या दिया है, तीनों नल का रेडियस दिया हुआ है। हमने मान लिया कि जो तीनों नल है, पहला नल ए है, दूसरा नल बी है और तीसरा नल सी है। हमने तीनों नल का नाम मान लिया। अब देखिए हमें क्या दिया है, तीनों नल का रेडियस दिया हुआ है, हमें रेडियस दिया हुआ है। रेडियस क्या दिया हुआ है, पहले नल के रेडियस दो सेंटीमीटर, दूसरा नल का रेडियस तीन सेंटीमीटर और तीसरा नल का रेडियस क्या है, पाँच सेंटीमीटर है। अब देखिए हमें दिया हुआ है कि नल की जो क्षमता है अपनी त्रिज्या के वर्ग के समानुपाती है। तो देखिए हम यहाँ से त्रिज्या का जो वर्ग निकालेंगे, यानी त्रिज्या का स्क्वायर निकालेंगे, वो हमारा क्या निकल के आएगा, नल का इफिशियंसी के बराबर निकल के आएगा। यानी हम अगर यहाँ से आर स्क्वायर निकालेंगे, ये हमारा क्या हो जाएगा, नल का इफिशियंसी हो जाएगा। अब देखिए हम दो का स्क्वायर करेंगे, ये हमारा क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। तीन का स्क्वायर क्या हो जाएगा, नौ हो जाएगा, और पाँच का स्क्वायर क्या हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। अब देखिए तीनों नल का हमारा इफिशियंसी निकल के आ गया। पहला नल का इफिशियंसी चार यूनिट है, दूसरा नल का इफिशियंसी नौ यूनिट है और तीसरा नल का इफिशियंसी क्या है, पच्चीस यूनिट है। देखिए हमें क्वेश्चन में दिया है कि सबसे अधिक क्षमता वाला नल टंकी को पचास मिनट में भर रहा है। देखिए यहाँ किसका सबसे अधिक क्षमता है, नल सी का सबसे अधिक क्षमता है। ये जो है टंकी को पचास मिनट में भर रहा है, ये टंकी को पचास मिनट में भर रहा है, यानी यहाँ से हमारा टंकी का कैपेसिटी निकल के आ जाएगा। टंकी का कैपेसिटी कितना हो जाएगा, पच्चीस गुने पचास। अगर पच्चीस इफिशियंसी के साथ नल जो है पचास मिनट में भर रहा है, यानी टंकी का इफिशियंसी कितना हो जाएगा, पच्चीस गुने पचास यूनिट। अब देखिए टंकी का हमें इफिशियंसी पता चल गया, यानी क्षमता पता चल गया टंकी का। तो देखिए हम यहाँ से निकाल सकते हैं, हमें बोल रहा है कि अगर सभी नल को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी कितना देर में भर जाएगी। अब देखिए नल ए जो है एक मिनट में चार यूनिट पानी अगर भर रहा है तो नल बी एक मिनट में नौ यूनिट और नल सी जो है एक मिनट में पच्चीस यूनिट पानी भर रहा है। अगर तीनों को एक साथ खोल दिया जाए तो एक मिनट में कितना पानी भराएगा, अगर तीनों को A plus B plus C को अगर खोल दिया जाए तो एक मिनट में कितना पानी जाएगा, हम इसे ऐड करेंगे, ये हमारा कितना हो जाएगा पच्चीस नौ कितना हो जाएगा, पच्चीस नौ हमारा हो जाएगा चौंतीस, चौंतीस चार कितना हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा अड़तीस। यानी एक मिनट में अड़तीस यूनिट पानी भराएगा और टोटल हमारा टंकी का क्षमता क्या निकल के आया है, पच्चीस गुने पचास यूनिट।
हम इसे ऐड करेंगे तो ये हमारा कितना हो गया, ये हमारा हो गया अड़तीस यूनिट। अब देखिए हम इसे दो से काट सकते हैं, ये हमारा दो से पच्चीस बार में जाएगा, ये दो से हमारा उन्नीस बार में जाएगा। अब देखिए यहाँ से हमारा क्या निकल के आ गया, यहाँ से जो हमारा समय निकल के आ गया पच्चीस गुने पच्चीस हम करेंगे कितना हो जाएगा छः सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस बटा उन्नीस मिनट। हमारा समय क्या निकल के आ गया छः सौ पच्चीस बटा उन्नीस मिनट। देखिए हम इसे और क्या लिख सकते हैं, हम इसे लिख सकते हैं ये उन्नीस से कितने बार में जाएगा, तीन बार में, ये उन्नीस से तीन बार में जाएगा, उन्नीस तिया संतावन, हाथ में कितना आ जाएगा, हाथ में आ जाएगा पाँच यानी पचपन, ये पचपन आ जाएगा यानी उन्नीस से दो बार में जाएगा, दो बार में अड़तीस यानी बारह, बारह और पाँच कितना हो जाएगा सत्रह, ये हमारा कितना हो जाएगा सत्रह बट्टा उन्नीस, यानी हमारा निकल के आ गया यहाँ से बत्तीस सही सत्रह बट्टा उन्नीस मिनट। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया बत्तीस सही सत्रह बट्टा उन्नीस मिनट। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया हुआ आठ महिलाएं एक होटल गई, उनमें से सात ने अपने अपने भोजन पे चार रुपये खर्च किए और आठवीं महिला ने सभी आठ महिलाओं के औसत खर्च से सात रुपये अधिक खर्च किए, उनके द्वारा खर्च की गई कुल राशि ज्ञात करें। हमें क्या निकालना है, आठों महिलाओं द्वारा खर्च की गई कुल राशि निकालना है। देखिए हमने मान लिया कि आठों महिलाओं का जो औसत खर्च है, औसत खर्च औसत खर्च वो हमारा क्या है, एक रुपया है। हमने मान लिया कि औसत खर्च जो है एक रुपया है। अब देखिए हमें यहाँ क्या दिया हुआ है, हमें दिया हुआ है कि सात महिलाओं ने अपने अपने भोजन पे चार चार रुपये खर्च किए, यानी यहाँ टोटल खर्च कितना हो जाएगा, चार रुपये एक महिला खर्च कर रही है, टोटल कितना सात महिला, यानी यहाँ हमारा टोटल खर्च ये हो गया। अब आठवीं महिला जो है आठों महिलाओं के औसत से, यानी औसत खर्च क्या है एक सौ रुपया, औसत से सात रुपया अधिक खर्च कर रही है, सात रुपया अधिक खर्च कर रही है, ये हमारा टोटल क्या निकल के आ जाएगा, टोटल खर्च निकल के आ जाएगा। अगर हम इस टोटल खर्च में अगर इनके संख्या से भाग दे देंगे तो हमारा क्या निकल के आ जाएगा, औसत निकल के आ जाएगा। औसत हमारा क्या है एक सौ रुपया है। अब देखिए हम इसे सॉल्व करेंगे, यहाँ से हमारा क्या निकल के आ जाएगा, एक्स का वैल्यू निकल के आ जाएगा। अब देखिए ये हमारा कितना हो जाएगा, सात में चार से गुना करेंगे अट्ठाईस, अट्ठाईस प्लस का एक्स प्लस सात बटा ये हमारा क्या हो जाएगा आठ इक्वल टू एक्स। अब देखिए हम इसे ऐड करेंगे, अट्ठाईस सात कितना हो जाएगा पैंतीस हो जाएगा, अट्ठाईस सात कितना हो जाएगा पैंतीस, ये हमारा हो जाएगा पैंतीस प्लस का ये हमारा क्या है, ये प्लस का एक्स इक्वल टू हम आठ से एक्स में गुना कर लेंगे, ये हमारा कितना हो जाएगा आठ एक्स हो जाएगा। अब देखिए इस एक्स को अगर हम उस साइड लेके जाएंगे, एक्स को उस साइड लेके जाएंगे यानी माइनस में हो जाएगा हमारा, यानी यहाँ से हमारा हो जाएगा सात एक्स सात एक्स इक्वल टू पैंतीस। हमारा सात एक्स क्या निकल के आ गया, पैंतीस, यानी यहाँ से हमारा एक्स इक्वल टू क्या निकल के आ जाएगा, एक्स इक्वल टू पाँच रुपया। हमने एक्स क्या मान के रखा था, हमने एक्स मान के रखा था औसत खर्च, यानी औसत खर्च हमारा क्या निकल के आ गया, पाँच रुपये निकल के आ गया। हमें क्या निकालना था, कुल खर्च, कुल राशि निकालना था। कुल जो राशि निकालना था हमें, कुल राशि क्या हो जाएगा, कुल राशि अगर एवरेज हमारा पाँच रुपया है, एवरेज अगर पाँच रुपया है और टोटल महिला कितनी है, आठ है, यानी पाँच में हम आठ से गुना करेंगे, हमारा कुल खर्च क्या निकल के आ जाएगा, चालीस रुपया। हमारा कुल खर्च क्या निकल के आ जाएगा, चालीस रुपया। हमारा आंसर कितना निकल के आ गया, चालीस रुपया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया है एक थैली में बीस पैसा और पच्चीस पैसा के सिक्कों के रूप में कुल नब्बे सिक्के हैं। यदि थैली में सिक्कों की कुल कीमत इक्कीस रुपया हो तो पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या ज्ञात करें। हमें क्या निकालना है, पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या निकालना है। देखिए थैली के अंदर जो नब्बे सिक्का का टोटल कीमत हमें दिया हुआ है वो कितना दिया हुआ है, इक्कीस रुपया दिया हुआ है। तो हम इसे पैसा में चेंज कर लेते हैं। इक्कीस रुपया दिया हुआ है, अगर हम इसे पैसा में चेंज करेंगे तो हमारा कितना हो जाएगा, इक्कीस सौ पैसा हो जाएगा। अब देखिए थैली के अंदर जो टोटल सिक्का दिया हुआ है, हमें टोटल सिक्का कितना दिया हुआ है, नब्बे दिया हुआ है। अब देखिए इस नब्बे सिक्का में से जो कुछ सिक्का है हमारा वो कैसा है, बीस पैसा का है। कुछ सिक्का जो है बीस पैसा का है और कुछ सिक्का जो है पच्चीस पैसा का है। देखिए हम इस पच्चीस पैसा को क्या लिख सकते हैं, हम इस पच्चीस पैसा को लिख सकते हैं बीस पैसा प्लस का पाँच पैसा, बीस पैसा प्लस का पाँच पैसा। अब देखिए अगर हम ये मान लें कि जो टोटल हमारा नब्बे सिक्का है थैली के अंदर, वो टोटल सिक्का अगर हमारा बीस पैसा का हो, अगर हम ये मान लें कि थैली के अंदर जो नब्बे सिक्का है वो टोटल सिक्का अगर हमारा बीस पैसा का हो, तो थैली के अंदर जो हमारा टोटल राशि बनेगा वो कितना बन जाएगा, हम इस नब्बे में बीस पैसा से गुना करेंगे यानी हमारा कितना हो जाएगा, अठारह सौ पैसा। लेकिन हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि सिक्कों की कुल कीमत इक्कीस रुपया है, यानी इक्कीस सौ पैसा है। कुल कीमत हमें क्या दिया हुआ है, इक्कीस सौ पैसा है, इक्कीस सौ पैसा। अब देखिए कितना कम निकल के आया हमारा। अगर हमने ये मान लिया कि जो हमारा नब्बे सिक्का है टोटल का टोटल अगर बीस पैसा का है तो हमारा क्या निकल के आ रहा है, कीमत हमारा निकल के आ रहा है अठारह सौ पैसा। लेकिन हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कीमत इक्कीस सौ पैसा, यानी कम कितना निकल के आया, तीन सौ पैसा कम निकल के आया। तीन सौ पैसा कम क्यों निकल के आया, क्योंकि हमने जो हमारा पच्चीस पैसा का जो सिक्का था उसे भी हमने क्या मान लिया, बीस पैसा का, यानी हमने पर सिक्का में कितना का कमी मान लिया, पाँच पैसा का कमी मान लिया, जिसके कारण हमारा जो है तीन सौ पैसा कम आ रहा है। यानी हम इस पाँच में कितना से गुना करेंगे कि हमारा तीन सौ निकल के आएगा, यानी हम पाँच में अगर साठ से गुना कर देंगे तो हमारा तीन सौ पैसा निकल के आ जाएगा। पाँच पैसा में अगर हम साठ से गुना कर देंगे तो हमारा तीन सौ पैसा निकल के आ जाएगा। इसका मतलब हमारा क्या हुआ कि जो पच्चीस पैसा के सिक्का है उसका संख्या हमारा क्या है, जो पच्चीस पैसा का सिक्का है उसका संख्या हमारा साठ है, और जो बीस पैसा का सिक्का है उसका संख्या कितना है, तीस है।
हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, साठ निकल के आ गया। हमसे क्या पूछ रहा था, पच्चीस पैसे को सिक्के की संख्या, जो हमारा क्या निकल के आ गया, साठ निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया दो दोस्त ए और बी एक व्यवसाय की शुरुआत समान राशि के साथ करते हैं। बी नौ महीना बाद व्यवसाय छोड़कर चला जाता है। यदि वर्ष के अंत में ए चौबीस सौ रुपया लाभ में से प्राप्त करता है तो कुल लाभ कितना होगा। हमें क्या निकालना है, कुल लाभ निकालना है। देखिए अगर हमें लाभ का रेशियो पता चल जाए तो हमें क्वेश्चन में ए का लाभ दिया हुआ है तो हम वहां से टोटल लाभ बता पाएंगे। अब देखिए हम लाभ का रेशियो कैसे निकालते हैं, अगर हम पूंजी का रेशियो निकाल के और समय का रेशियो निकाल के गुना करते हैं तो हमारा लाभ का रेशियो निकल के आता है। लेकिन इस क्वेश्चन में हमें क्या दिया हुआ है, इस क्वेश्चन में दिया हुआ है कि समान राशि के साथ जो है व्यवसाय शुरू करते हैं, यानी पूंजी बराबर है। अगर पूंजी बराबर है तो लाभ जो है, लाभ का हमारा रेशियो क्या हो जाएगा, जो हमारा समय का रेशियो होगा वही हमारा लाभ का रेशियो हो जाएगा, क्योंकि पूंजी बराबर है। जब हमारा समय बराबर होता था तो हम लाभ का रेशियो क्या मानते थे, जो हमारा पूंजी का रेशियो रहता था वही हम लाभ का रेशियो मान लेते थे। यहाँ हमारा क्या दिया कि पूंजी बराबर है, अगर पूंजी बराबर है तो जो हमारा समय का रेशियो होगा वही क्या होगा, लाभ का रेशियो होगा। अब देखिए यहाँ दो लोग हैं, ए और दूसरा कौन है, बी है। ए का पूंजी व्यवसाय में कितने दिनों के लिए लगा है, ये वर्ष के अंत में ए को जो है चौबीस सौ रुपया लाभ में से मिल रहा है, यानी एक वर्ष के लिए ए का पूंजी लगा हुआ है। और हमें क्वेश्चन में दिया है बी जो है नौ महीना बाद व्यवसाय छोड़ दे रहा है, यानी बी का पूंजी कितने महीने के लिए लगा है, नौ महीने के लिए। ए का जो पूंजी है बारह महीने के लिए लगा है और बी का पूंजी नौ महीने के लिए लगा है। जो हमारा समय का रेशियो होगा, जो हमारा समय का रेशियो होगा वही क्या होगा, लाभ का रेशियो होगा। यानी हमारा लाभ का जो रेशियो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, बारह इस टू नौ। देखिए हम इसे तीन से काट सकते हैं, यानी हमारा निकल के आ गया फोर इज टू थ्री. अब देखिए टोटल लाभ में से ए को अगर चार यूनिट मिल रहा है तो बी को कितना मिल रहा है, तीन यूनिट, यानी टोटल लाभ कितना हो गया, सात यूनिट। अब देखिए यहाँ जो है ए को चार यूनिट मिल रहा है, लेकिन हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, ए को कितना मिल रहा है, चौबीस सौ रुपया। यानी इस चार यूनिट का जो वैल्यू है, इस चार यूनिट का जो वैल्यू है वो हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, चौबीस सौ रुपया दिया हुआ है। इस क्वेश्चन में चौबीस सौ रुपया दिया हुआ है, यानी एक यूनिट का वैल्यू क्या हो जाएगा, एक यूनिट का वैल्यू हमारा हो जाएगा छः सौ रुपया। अब देखिए हमें टोटल लाभ निकालना था, ए को कितना मिल रहा है चार यूनिट और बी को कितना मिल रहा है तीन यूनिट, यानी टोटल लाभ कितना हो गया सात यूनिट। यानी सात यूनिट हमारा यहाँ से निकल के आ जाएगा। एक यूनिट छः सौ रुपये के बराबर है तो सात यूनिट क्या हो जाएगा, बयालीस सौ रुपये के बराबर। यानी हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, बयालीस सौ रुपया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया है एक बटा चार, एक बटा पाँच और पाँच बटा छः का लघुत्तम समापवर्त्य ज्ञात करें। हमें क्या निकालना है, एलसीएम निकालना है। देखिए हमें जब भी किसी फ्रैक्शन का एलसीएम निकालना हो तो हम वहां क्या करेंगे, अंश का एलसीएम निकालेंगे और हर का क्या निकालेंगे, एचसीएफ निकालेंगे। और जब भी किसी फ्रैक्शन का हमें एचसीएफ निकालना हो तो हम क्या करेंगे, अंश का एचसीएफ निकालेंगे और हर का क्या निकालेंगे, एलसीएम निकालेंगे। देखिए इस चीज़ को हम लिख के भी बता देते हैं। हमें कभी भी, हमें कभी भी किसी फ्रैक्शन का, हमें कभी भी किसी फ्रैक्शन का अगर एलसीएम निकालना हो, यानी फ्रैक्शन में हमारा क्या हो जाएगा, अंश हो जाएगा अंश हो जाएगा और हर हो जाएगा। तो हम वहाँ क्या करेंगे, अगर हमें एलसीएम निकालना है तो हम अंश का एलसीएम निकालेंगे, अंश का एलसीएम निकालेंगे और हर का क्या निकालेंगे, एचसीएफ निकालेंगे। और जब भी किसी फ्रैक्शन का हमें एचसीएफ निकालना हो, जब भी किसी फ्रैक्शन का हमें एचसीएफ निकालना हो तो वहाँ हमारा क्या होगा, अंश, हमारा क्या हो जाएगा, अंश और हर, अंश और हर। तो देखिए अंश का हम क्या निकालेंगे, जब हमें एचसीएफ निकालना होगा किसी फ्रैक्शन का तो हम अंश का क्या निकालेंगे, एचसीएफ निकालेंगे। अंश का हम क्या निकालेंगे, एचसीएफ, अंश का हम एचसीएफ निकालेंगे और हर का क्या निकालेंगे, एलसीएम निकालेंगे। हर का हम क्या निकालेंगे, एलसीएम निकालेंगे। अब देखिए यहाँ जो हमें फ्रैक्शन दिया हुआ है, हमें क्या निकालना है, उसका लघुत्तम समापवर्त्य निकालना है, यानी एलसीएम निकालना है। हमें एलसीएम निकालना है, हमें एलसीएम निकालना है। तो हम यहाँ क्या करेंगे, यहाँ जो है अंश में हमारा क्या है, एक है, एक है और पाँच है, यानी एक एक पाँच का हम एलसीएम निकालेंगे। हमारा एक एक पाँच का एलसीएम क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। और हर का क्या निकालेंगे, एचसीएफ, यानी चार पाँच और छः का हम एचसीएफ निकालेंगे। चार पाँच और छः में कोई भी हमारा आ, संख्या कॉमन नहीं है, यानी हमारा एचसीएफ क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा, यानी पाँच बटा एक ये हमारा क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। यानी हमारा एलसीएम क्या निकल के आ गया, हमारा एलसीएम पाँच निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया है एन एक संख्या है जिसे चौरानवे से विभाजित किया जाता है तो शेषफल चालीस बचता है। जब उसी संख्या को सैंतालीस से विभाजित किया जाता है तो शेषफल क्या बचेगा। हमें निकालना है कि अगर उसी संख्या को हम एन को ही अगर सैंतालीस से भाग दें तो हमारा शेषफल क्या बचेगा। देखिए हमें दिया हुआ है कि जो हमारी संख्या एन है, जो हमारी संख्या एन है, अगर हम एन में चौरानवे से भाग दे रहे हैं तो हमारा शेष क्या बच रहा है, जो हमारा शेष बच रहा है चालीस बच रहा है। अगर हम एन में चौरानवे से भाग दे रहे हैं तो हमारा शेष चालीस बच रहा है। तो हमसे पूछ रहा है कि अगर उसी संख्या यानी हम एन में ही अगर सैंतालीस से भाग दें, सैंतालीस से भाग दें तो हमारा शेष क्या बचेगा, हमारा शेष क्या बचेगा। तो देखिए हम सबसे पहले ये चेक करेंगे कि हम चौरानवे से भाग दे रहे थे, अब जो है हम सैंतालीस से भाग दे रहे हैं, यानी चौरानवे से भाग दे रहे थे तो हमारा शेष चालीस बच रहा था। तो हमसे पूछ रहा है कि अगर हम सैंतालीस से भाग देंगे तो हमारा शेष क्या बचेगा। तो हम ये चेक करेंगे कि हम पहले चौरानवे से भाग दे रहे थे, अब जो है सैंतालीस से भाग दे रहे हैं, तो ये सैंतालीस से चौरानवे हमारा पूरा पूरा कट रहा है या नहीं। अगर पूरा पूरा कटेगा यानी सैंतालीस में हम दो से गुना करेंगे, सैंतालीस में हम दो से गुना करेंगे तो हमारा क्या निकल के आ जाएगा, चौरानवे निकल के आ जाएगा। यानी चौरानवे जो है सैंतालीस से पूरा पूरा विभाजित हो रहा है। तो अगर पूरा पूरा विभाजित हो रहा है तो चौरानवे से भाग देने के बाद जो हमारा शेष बच रहा था उस शेष में, उस शेष में हम जो है सैंतालीस से भाग देंगे, उस शेष में हम सैंतालीस से भाग देंगे।
उसके बाद जो हमारा शेष बचेगा वही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। यानी अब जो है यहाँ हमारा शेष क्या बच जाएगा, यहाँ हमारा शेष बच जाएगा चालीस, यहाँ भी हमारा शेष क्या बच जाएगा चालीस। यानी हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, हम चालीस में अगर सैंतालीस से भाग देंगे तो हमारा शेष क्या बच जाएगा, चालीस ही बच जाएगा। यानी हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, चालीस निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया है एक समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई बताएं जिसकी परिमाप 24 सेंटीमीटर हो। हमें समबाहु त्रिभुज का परिमाप दिया हुआ है, हमसे ऊंचाई पूछा जा रहा है। देखिए समबाहु त्रिभुज में क्या होता है, तीनों भुजा बराबर होती है। यानी समबाहु त्रिभुज का जो परिमाप होता है, जो परिमाप होता है, परिमाप क्या होता है, थ्री इंटू भुजा। परिमाप क्या होता है, थ्री इंटू भुजा। और समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई का जो हमारा फॉर्मूला होता है, समबाहु त्रिभुज का जो ऊंचाई का फॉर्मूला होता है, ऊंचाई का फॉर्मूला क्या होता है, रूट थ्री बटा टू इंटू भुजा। समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई का जो फॉर्मूला होता है वो हमारा क्या होता है, रूट थ्री बटा टू इंटू भुजा। अब देखिए हमें परिमाप दिया हुआ है, परिमाप हमारा क्या दिया हुआ है, चौबीस सेंटीमीटर। यानी हमें दिया हुआ है थ्री इंटू भुजा, भुजा ये हमें क्या दिया हुआ है, चौबीस सेंटीमीटर दिया हुआ है, चौबीस सेंटीमीटर। यानी यहाँ से हमारा भुजा क्या निकल के आ जाएगा, भुजा निकल के आ जाएगा आठ सेंटीमीटर। हम इस तीन से चौबीस को काटेंगे आठ बार में जाएगा, यानी हमारा भुजा निकल के आ गया आठ सेंटीमीटर। भुजा क्या निकल के आ गया, आठ सेंटीमीटर। तो हम यहाँ से ऊंचाई निकाल सकते हैं, हम यहाँ से ऊंचाई निकाल सकते हैं। हमारा ऊंचाई क्या हो जाएगा, रूट थ्री बटा टू इंटू भुजा, भुजा क्या निकल के आ गया आठ सेंटीमीटर। हम इस दो से काटेंगे ये चार बार में जाएगा, यानी हमारा निकल के आ गया फोर रूट थ्री सेंटीमीटर। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, फोर रूट थ्री सेंटीमीटर। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया हुआ है एक कार अपनी चाल जब तीस प्रतिशत बढ़ाती है तो वह अपने गंतव्य पे दो घंटा जल्दी पहुंच जाती है, तो उसके द्वारा समान दूरी तय करने के लिए लिए जाने वाला सामान्य समय क्या होगा। हमें क्या निकालना है कि अगर वह अपनी वास्तविक स्पीड से जाता तो उसका जो वास्तविक समय लगता, हमें उस समय को निकालना है। अब देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें दिया हुआ है समान दूरी, यानी डिस्टेंस हमारा क्या दिया हुआ है, बराबर दिया हुआ है। अगर डिस्टेंस हमारा बराबर होता है तो एक हमारा कंसेप्ट होता है कि जो हमारा स्पीड का रेशियो होता है उसका अपोजिट क्या होता है, टाइम का रेशियो होता है। अब देखिए हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि डिस्टेंस हमारा क्या है, हमारा जो डिस्टेंस है, डिस्टेंस जो है वो क्या है, सेम है। डिस्टेंस जो है वो सेम है। अगर डिस्टेंस सेम है तो जो हमारा स्पीड का रेशियो होगा, जो हमारा स्पीड का रेशियो होगा उसका अपोजिट क्या हो जाएगा, टाइम का रेशियो हो जाएगा। अब देखिए हम यहाँ से स्पीड का रेशियो निकाल सकते हैं। हमने मान लिया कि उसका जो पहले स्पीड था वो कितना था, दस किलोमीटर पर घंटा। अब जो है अपना स्पीड तीस प्रतिशत से बढ़ा रहा है। अगर हम इस दस का तीस परसेंट निकालेंगे कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। यानी अब उसका स्पीड कितना हो गया, तेरह हो गया। अब देखिए यहाँ से स्पीड का जो रेशियो निकल के आ गया दस इस टू तेरह निकल के आ गया, तो टाइम का रेशियो क्या हो जाएगा, इसका अपोजिट, यानी तेरह इस टू कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। यानी अगर वह अपनी सामान्य चाल से जाता, वास्तविक चाल से जाता, तो उसे कितना समय लगता? तेरह यूनिट का समय लगता। अगर वह तीस परसेंट ज़्यादा स्पीड से जा रहा है तो उसका समय कितना लग रहा है? दस यूनिट का समय लग रहा है। यानी कितना कम समय लग रहा है? तीन यूनिट कम समय लग रहा है। लेकिन हमें क्वेश्चन में क्या दिया कि दो घंटा जल्दी पहुंच जा रहा है, यानी दो घंटा कम समय लग रहा है, दो घंटा कम समय लग रहा है। यानी हम यहाँ से एक यूनिट निकाल सकते हैं। एक यूनिट किसके बराबर हो जाएगा? दो बटा तीन घंटा के बराबर, दो बटा तीन घंटा के बराबर। अब देखिए हमें क्या निकालना था, हमें निकालना था उसका वास्तविक समय। यानी अगर वो अपने वास्तविक चाल से जाता तो कितना समय लग रहा था? तेरह यूनिट का समय लग रहा था। यानी हमें इस तेरह यूनिट का वैल्यू निकालना है। देखिए हम तेरह यूनिट का यहाँ से वैल्यू निकालेंगे। एक यूनिट किसके बराबर है? दो बटा तीन घंटा के बराबर। तो तेरह यूनिट किसके बराबर हो जाएगा? छब्बीस बटा तीन घंटा के बराबर। अब देखिए हम छब्बीस बटा तीन घंटा को क्या लिख सकते हैं? अगर हम इसे ती-, तीन से काटेंगे छब्बीस को, ये आठ बार में जाएगा, आठ बार में, यानी यहाँ से निकल के आ गया आठ घंटा, और हमारा शेष क्या बच गया? दो बटा तीन घंटा। दो बटा तीन घंटा को अगर हम दो बटा तीन घंटा को अगर हम मिनट में चेंज करेंगे तो ये हमारा कितना हो जाएगा? चालीस मिनट। यानी यहाँ से निकल के आ गया आठ घंटा चालीस मिनट। उसका वास्तविक समय क्या था? अगर अपने वास्तविक स्पीड से जाता तो उसे कितना समय लग जाता उस दूरी को तय करने में? आठ घंटा चालीस मिनट का समय लग जाता। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया? आठ घंटा चालीस मिनट। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया शांत जल में नाव की चाल बारह किलोमीटर पर घंटा है, नाव ऊर्ध्व प्रवाह में 20 किलोमीटर की दूरी 2.5 घंटा में तय कर सकती है, कितने समय में नाव अनुप्रवाह में 40 किलोमीटर की दूरी तय कर लेगी। देखिए हमें क्वेश्चन में दिया ऊर्ध्व प्रवाह और अनुप्रवाह। ऊर्ध्व प्रवाह का मतलब क्या होता है? धारा के विपरीत। जब नाव धारा के विपरीत जाती है तो वहां क्या होता है? नाव और धारा की स्पीड माइनस होता है। और अनुप्रवाह का मतलब क्या होता है? धारा के साथ। जब नाव धारा के साथ जाती है तो वहां क्या होता है? नाव और धारा की स्पीड ऐड होता है। अब देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि शांत जल में नाव का चाल, यानी हमें x इक्वल टू क्या दिया हुआ है? बारह किलोमीटर पर घंटा, और हमें दिया है ऊर्ध्व प्रवाह में 20 किलोमीटर की दूरी 2.5 घंटा में तय कर सकती है। जब ऊर्ध्व प्रवाह में जाएगी 20 किलोमीटर की दूरी 2.5 घंटा में, तो ऊर्ध्व प्रवाह में हमारा स्पीड क्या होता है? नाव और धारा की स्पीड माइनस होता है। यानी हम यहाँ से ऊर्ध्व प्रवाह स्पीड निकाल सकते हैं, x माइनस वाई निकाल सकते हैं। हमें दूरी पता है और समय पता है, तो दूरी हमारा कितना दिया? 20 किलोमीटर, और समय कितना दिया? 2.5 घंटा। अब देखिए हम पॉइंट हटाएंगे तो एक जीरो ऊपर जाएगा, यानी ऊपर हो जाएगा हमारा 225 से 200 कितने बार में जाएगा? 8 बार में, यानी हमारा यहाँ से निकल के आ गया 8 किलोमीटर पर घंटा। अब देखिए x माइनस वाई हमारा निकल के आ गया 8 किलोमीटर पर घंटा, और x हमें पता है 12 किलोमीटर पर घंटा। तो देखिए हम यहाँ से y निकाल सकते हैं क्या? हमें x माइनस वाई पता चल गया 8 किलोमीटर पर घंटा, और हमें क्वेश्चन में x दिया हुआ है बारह किलोमीटर पर घंटा, तो हम यहाँ से y निकाल सकते हैं। हमारा y कितना हो जाएगा, y हो जाएगा यहाँ से, y हमारा कितना हो जाएगा चार किलोमीटर पर घंटा। Y कितना हो जाएगा चार किलोमीटर पर घंटा, यानी हम बारह में से चार माइनस करेंगे तभी हमारा आठ निकल के आएगा। अब देखिए x और y हमें पता चल गया, x और y हमें पता चल गया, और हमसे बोल रहा है कि अनुप्रवाह में, यानी जब नाव अनुप्रवाह में जाएगी तो वहाँ क्या होगा, नाव और धा, धारा की स्पीड ऐड होगा। यानी जब x प्लस वाई के स्पीड से जाएगी, x प्लस वाई के स्पीड से जाएगी तो स्पीड कितना हो जाएगा बारह प्लस चार, यानी बारह प्लस का चार, ये कितना हो जाएगा सोलह किलोमीटर पर घंटा। अगर 16 किलोमीटर पर घंटा से नाव जब जाएगी तो 40 किलोमीटर की दूरी तय करने में कितना समय लगेगा, हमें उस समय को निकालना है। तो देखिए यहाँ से हमारा समय निकल के आ जाएगा, यहाँ से हमारा समय निकल के आ जाएगा। हमें क्या दिया हुआ है, 40 किलोमीटर का दूरी दिया हुआ है और स्पीड कितना है, अनुप्रवाह जो स्पीड है 16 किलोमीटर पर घंटा। हम 40 को 16 से काटेंगे, ये कितने बार में जाएगा, ये हमारा चला जाएगा 2.5 घंटा में। यानी अनुप्रवाह में 40 किलोमीटर की दूरी कितना देर में तय तय कर लेगी, 2.5 घंटा में तय कर लेगी। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया है तीन के पावर जीरो प्लस तीन के पावर माइनस एक बटा तीन के पावर माइनस एक माइनस तीन के पावर जीरो का मान क्या है, हमें इसका मान निकालना है। देखिए किसी चीज़ का पावर अगर जीरो होता है तो उसका वैल्यू क्या होता है, वन होता है। यानी तीन के पावर जीरो दिया हुआ है तो यहाँ इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। प्लस ये हमारा क्या दिया, तीन के पावर माइनस एक। अब देखिए पावर में हमारा माइनस है तो हम इस माइनस को हटाने के लिए क्या लिख सकते हैं, एक बटा तीन के पावर एक लिख सकते हैं, बटे हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा तीन के पावर माइनस एक है, यानी हम माइनस हटाने के लिए लिख सकते हैं एक बटा तीन के पावर एक माइनस ये तीन के पावर जीरो है, इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। अब देखिए हम यहाँ से इसे लिख सकते हैं एक प्लस एक बटा तीन बटा हमारा क्या हो जाएगा, एक बटा तीन माइनस एक। अब देखिए यहाँ से हम और क्या लिख सकते हैं, इसे हम इसे लिख सकते हैं, अगर हम इसे ऐड करेंगे एक और एक बटा तीन को ऐड करेंगे, ये हमारा कितना हो जाएगा, चार बटा तीन हो जाएगा, ये चार बटा तीन हो जाएगा। और हम एक बटा तीन माइनस एक करेंगे, ये हमारा कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस का दो बटा तीन हो जाएगा। अब देखिए तीन से तीन कट जाएगा हमारा, अब बच क्या गया, चार बटा माइनस दो। हमारा यहाँ से क्या निकल के आ जाएगा, माइनस दो। हमारा आंसर क्या निकल के आएगा, माइनस दो, ऑप्शन नंबर ए। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, ऑप्शन नंबर ए। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अगर क्लास अच्छा लगे तो क्लास को लाइक करिएगा, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और क्लास को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए बाय बाय।